नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में देखा जाए तो हम दो मोटरसाइकिल को आज कंपेयर करने वाले हैं साइड बाय साइड। पहली तो हमारी है टीवीएस की Apache R T R one sixty four V, देखा जाए तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन मॉडल है। इसको कंपेयर करेंगे बजाज की Pulsar N S one sixty से, जो कि देखा जाए तो मतलब ये वाला जो ब्लैक अलॉय व्हील वाला मॉडल है, इसी से इसको आज कंपेयर करने वाले हैं। वाइट अलॉय व्हील वाला मज़ा नहीं आता यार, तो ब्लैक अलॉय व्हील से इसको कंपेयर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहले पैसा कितना लगता है इन दोनों ही मोटरसाइकिल को लेने के लिए, तो सबसे बड़ा मुद्दा तो यही आ जाता है कि आपका बजट, आ, मतलब आप देखते हो कि आप मतलब गाड़ी लेने से पहले तो जाहिर सी बात है कोई भी रहेगा तो बजट ही देखता है, तो बजट से ही शुरुआत कर लेते हैं। टीवीएस की Apache R T R one sixty four V में देखा जाए तो तीन चार टाइप के वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। इसकी वजह से इसकी जो प्राइस है थोड़ी सी कम ज़्यादा है। इसकी प्राइस स्टार्ट होती है one lakh thirty six thousand rupees से one lakh forty four thousand rupees on road Raipur. अब बात करते हैं Pulsar N S one sixty के प्राइस के बारे में। इसकी जो प्राइस है ये देखा जाए तो सिर्फ एक ही स्टैंडर्ड मॉडल के साथ में आती है, तो इसकी जो प्राइस है वो करीब होने वाली है one lakh thirty nine thousand rupees on road Raipur. आपकी सिटी और मेरी सिटी में प्राइस का डिफरेंस रहेगा, तो प्राइस को लेकर चिंतित बिल्कुल भी नहीं होना है आपको, थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो मतलब Apache one sixty four V मतलब जो स्पेशल एडिशन है, अगर प्राइस के मामले में कंपेयर किया जाए एन एस वन सिक्सटी से तो करीब ये पाँच हज़ार रुपये महंगी होने वाली है। जो मतलब Apache one sixty four V है स्पेशल एडिशन, ये पाँच हज़ार रुपये महंगी होने वाली है इस मोटरसाइकिल से। अब बात करते हैं नेक्स्ट यानी सेकंड नंबर पर क्या आता है, लुक्स एंड डिज़ाइन। मतलब गाड़ी का प्राइस तो पता चल गया, लुक्स एंड डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पर एक चीज़ अब नई की जा रही है, वो ये है कि भैया मेरे को गाली नहीं खाना, क्योंकि मतलब भैया बहुत गंदी गंदी गालियाँ देते हो आप लोग। इस वजह से मैंने यहाँ पर एक चीज़ किया हुआ था, वो ये कि मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था और उसमें आप लोगों से ये पूछा था कि Apache one sixty four V का लुक एंड डिज़ाइन आपको अच्छा लगता है या फिर एन एस वन सिक्सटी का। तो बहुत सारे लोगों ने मतलब जो Apache one sixty four V है उसको वोट दिया था, यानी कि लुक्स एंड डिज़ाइन के मामले में आपको Apache one sixty four V काफ़ी अच्छी लगी, ना कि एन एस वन सिक्सटी, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। तो भैया गाली मत देना, ये आप ही लोग बोले थे, मैं कुछ नहीं बोला हूँ, तो इसको यहीं पर रफा दफा करते। बाकी आपको इन दोनों ही मोटरसाइकिल में से कौन सा मतलब लुक एंड डिज़ाइन में अच्छा लगा कमेंट करके आप बता सकते हो। तीसरे नंबर पर आता है wheels, brake, tyres and suspension. Suspension से ही शुरुआत कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो दोनों ही, दोनों ही जो मोटरसाइकिल है इसमें आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक फॉर्क और रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर देखने को मिल जाता है। लेकिन अपाचे के जो सस्पेंशन सेटअप है आपको थोड़ा सा रिजिड यानी थोड़ा सा हार्ड लगेगा, because इसको ट्यून अप किया गया ट्रैक के हिसाब से, तो ये आपको थोड़ा सा हार्ड लगेगा because टू हंड्रेड फोर भी मैं भी चला रहा हूँ तो मुझे अच्छे से पता है कि इसका सस्पेंशन उतना ज़्यादा मतलब मज़ेदार नहीं है, थोड़ा सा हार्ड आपको लगेगा ही लगेगा। लेकिन वहीं पर अगर आप ns 160 को देखते हो तो उसका जो सस्पेंशन सेटअप है ये आपको थोड़ा सा लाइट फील होता है, यानी कि अगर आप लाइक थोड़ा सा स्ट्रेच भी लेते हो इस मोटरसाइकिल के साथ में, लंबा राइड वगैरह पे भी लेके चले जाते हो, तो ये आपको उतना ज़्यादा थकान महसूस नहीं होती है इस मोटरसाइकिल में। तो सस्पेंशन के मामले में देखा जाए तो ns 160 अच्छी है, मतलब apache 160 4v से। ब्रेकिंग की यहाँ पर बात की जाए तो ब्रेकिंग में दोनों ही मोटरसाइकिल में आपको डुअल डिस्क का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, लेकिन अगर आप अपाचे का सबसे बेस वेरिएंट लेते हो तो इसमें आपको सिंगल डिस्क यानी रियर में आपको ड्रम ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखा जाए तो इसमें आपको मतलब ब्रेकिंग में क्या-क्या चीज़ें नज़र आएगी वो बता देता हूँ। ns 160 से शुरुआत करते हैं तो इस ns 160 में आपको फ्रंट में 260 सिक्सटी एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है, रियर में 230 एम एम की डिस्क प्लेट देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर देखा जाए तो दोनों में पेटल डिस्क प्लेट आपको नज़र आएगा, यानी फ्रंट एंड रियर दोनों में पेटल डिस्क प्लेट आ जाती है। वहीं बात की जाए, और एक चीज़ और बताना भूल गया, ये देखा जाए तो सिंगल चैनल एबीएस के साथ में आने वाला है। अब बात करते हैं apache 160 4v के बारे में। तो apache 160 4v में आपको फ्रंट में 270 एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है और वहीं रियर में आपको 200 एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है। ये भी देखा जाए तो पेटल डिस्क प्लेट है। यहाँ पर एक चीज़ अगर आप देखोगे तो फ्रंट में यहाँ पर आपको 270 एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है, यानी फ्रंट का जो रोटर है वो 10 एम एम ज़्यादा बड़ा है ns 160 से। और रियर में यहाँ पर देखा जाए तो 200 एम एम की डिस्क प्लेट मिलती है apache 160 4v में, लेकिन ns 160 में आपको 230 एम एम की डिस्क प्लेट मिल जाती है, यानी 30 एम एम का बड़ा डिस्क साइज आपको देखने को मिल जाता है ns 160 में। और apache 160 4v में आपको 130 एम एम की ड्रम साइज भी देखने को मिल जाती है। दोनों ही मोटरसाइकिल में आपको सिंगल चैनल एबीएस नज़र आ जाता है। टायर प्रोफाइल के बारे में बात करें तो फ्रंट में देखा जाए तो ns 160 में आपको 90 बाई 90 सेक्शन के टायर मिल जाएंगे 17 इंच के एलॉय व्हील में। रियर में 120 बाई 80 सेक्शन के टायर मिल जाते हैं 17 इंच के एलॉय व्हील में। वहीं अगर बात की जाए apache 160 4v के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में 90 बाई 90 सेक्शन के टायर मिल जाते हैं 17 इंच के एलॉय व्हील में, same as it is ns 160 जैसा ही होने वाला है। वहीं रियर में अगर आप देखोगे तो 130 बाई 70 सेक्शन के टायर मिल जाते हैं 17 इंच के एलॉय व्हील में। तो यहाँ पर देखा जाए तो ns 160 के कंपैरिजन में यहाँ पर आपको थोड़े से वाइट टायर देखने को मिल जाते हैं। बढ़ते हैं चौथे नंबर की पॉइंट की ओर, तो चौथे नंबर पर आ जाता है बाइक की इलेक्ट्रॉनिक्स। ns 160 से शुरुआत करते हैं तो ns 160 के हेडलैम्प में आपको मल्टी रिफ्लेक्टर सेटअप देखने को मिल जाता है। टेल लैंप इसमें एलईडी में आ जाती है, इंडिकेटर इसमें देखा जाए तो बल्ब टाइप में नज़र आ जाता है। वहीं बात की जाए apache R T R one sixty four V जो 2021 एडिशन है, इसके अभी हाल ही फिलहाल में अगर आपने देखा होगा तो इसके हेडलैम्प में थोड़ा सा चेंजेस किया गया था, यानी जो एलईडी डीआरएल की जो पोजीशन है वो थोड़ी सी खसकाई गई, यानी बीचों बीच हेडलैम्प के कर दी गई थी। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको थोड़ी सी नई देखने को मिल जाती है। हेडलैम्प में आपको पूरा सेटअप एलईडी में नज़र आ जाता है, जो कि जैसा कि मैंने आपको बताया हाल ही फिलहाल में अपडेट हुआ है। इंडिकेटर्स में देखा जाए तो अभी भी बल्ब टाइप में रहने वाला है।
और जो टेल लैंप है ये आपको एलईडी में नज़र आ जाती है। मीटर कंसोल की यहाँ पर बात की जाए तो ns 160 में आपको सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसमें आप यहाँ पर मतलब अगर आप देखोगे तो rpm गेज है वो एनालॉग साइड में आ जाता है, स्पीड मीटर आपको डिजिटल साइड में, फ्यूल मीटर और मतलब ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, ये सारी चीज़ें आपको इसमें नज़र आ जाती है। तो ये भी देखा जाए तो इसके बड़े भाई यानी एन एस जो 200 आता है उसी से लिया गया, बस यहाँ पर ऑरेंज कलर की थीम आ जाती है इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में। और वहीं बात की जाए apache 160 4v के बारे में तो इसमें आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है। अभी हाल ही फिलहाल में देखा जाए तो ये थोड़ा सा अपडेट हुआ है, जो कि मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें इसमें अपडेट की गई है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, तो पाँचवें नंबर पर आती है इंजन। देखा जाए तो किसी भी मोटरसाइकिल का हार्ट ज़रूरी है, दिल कितना मजबूत है वो देखते हैं। ns 160 से शुरुआत करते हैं तो इसमें मिलता है 160.3 सीसी का single cylinder 4 stroke 2 valve oil cooled motor. Power यहाँ पर आपको 17.2 bhp की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 14.6 Nm का मिल जाता है। ये 5 स्पीड गियर बॉक्स सेटअप के साथ में आ जाती है। माइलेज यहाँ पर देखा जाए तो 40 टू 45 के एमपीएल तक की उम्मीद आप आराम से कर सकते हो। टॉप स्पीड की बात की जाए तो इसकी टॉप स्पीड होने वाली है 112 किलोमीटर पर आवर की इसकी टॉप स्पीड रहने वाली है। अब बात करते हैं apache 160 4v के इंजन के बारे में। देखा जाए तो मतलब ये वाला जो अपडेट आया है ये मतलब 2021 एडिशन, इसमें मतलब दो बार इसको अपडेट किया गया था। इससे पहले देखा जाए तो मतलब जो स्पेशल एडिशन आई है इससे पहले एक बार और अपडेट हुआ था, जिसमें इसकी जो पावर है वो फर्स्ट इन सेगमेंट हो गई थी, यानी पावर को ns 160 से थोड़ा सा बढ़ा दिया गया था, यानी फर्स्ट इन सेगमेंट आपको पावर देखने को मिल जाता है इस मोटरसाइकिल में। अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में, तो इसमें मिलता है 160 सीसी का single cylinder 4 stroke 4 valve oil cooled FI motor. NS में अगर आपने देखा होगा तो उसमें 2 Valve सेटअप आता है, लेकिन इसमें आपको 4 Valve सेटअप देखने को मिल जाता है। पावर की यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर आपको 17.63 bhp की पावर मिल जाएगी और टॉर्क इसमें आपको 14.73 Nm का मिल जाता है। ये भी देखा जाए तो 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती है। माइलेज यहाँ पर देखा जाए तो इस मोटरसाइकिल में थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है, बिकॉज यहाँ पर देखा जाए तो मतलब राइडिंग मोड्स भी मिल जाते हैं। इसके हिसाब से देखा जाए तो पावर थोड़ा सा कम हो जाएगा, तो माइलेज आपको ऑब्वियस सी बात है थोड़ी सी ज़्यादा मिल जाएगी। फिर भी एक अनुमान लगाए तो 40 टू 45 के एमपीएल थोड़ा सा प्लस जा सकता है, 47, 50 तक भी जा सकता है अगर आप इसको तौर तरीके से चलाते हो तो। नागिन डांस वाले हो तो फिर भूल जाओ, नहीं मिलने वाला। टॉप स्पीड की यहाँ पर बात की जाए तो 115 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड रहने वाली है इस मोटरसाइकिल की। जैसा कि मैंने आपको बताया कि राइडिंग मोड्स के आ जाने से थोड़ा सा आपको माइलेज मिल जाता है इस मोटरसाइकिल में, तो माइलेज के मामले में भी देखा जाए तो थोड़ी सी ज़्यादा होने वाली है। और यहाँ पर पावर की बात की जाए तो apache 160 4v में 0.43 bhp की पावर ज़्यादा मिल जाती है और 0.13 Nm का टॉर्क ज़्यादा मिल जाता है ns 160 के कंपैरिजन में। तो ये देखा जाए तो पावर के मामले में फर्स्ट इन सेगमेंट बन चुकी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, वो है फीचर।
बात करते हैं ns 160 में ऐसा आपको क्या ज़्यादा मिल जाता है जो कि apache 160 4v में नहीं दिया जाता। पहले नंबर पर आ जाता है single channel ABS with RLP, जो कि देखा जाए तो apache 160 4v में आपको सिर्फ सिंगल चैनल एबीएस मिलता है, लेकिन इसमें आरएलपी भी आपको मिल जाता है। आरएलपी में होता ये है कि अगर आप इसमें अनवांटेड मतलब फ्रंट वाली जो ब्रेक है, अगर आप इसको पैनिक ब्रेक करते हो तो ये अनवांटेड स्टॉप ही होने से रोकता है, यानी पीछे वाला जो चक्का है वो ना उठे, इस वजह से ये चीज़ दिया जाता है इस मोटरसाइकिल में। तो सेफ्टी के मामले में ये थोड़ी सी आगे निकल जाती है। इसमें देखा जाए तो मतलब आपको स्प्लिट सीट मिल जाती है जो कि उसमें नहीं दिया जाता। क्लिप ऑन हैंडल बार मिल जाता है। स्विचेस यहाँ पर आपको देखा जाए तो आपको बैकलाइट के साथ में देखने को मिल जाती है, यानी स्विचेस के पास में आपको लाइट जलती हुई नज़र आ जाती है। ट्विन स्पार्क इग्निशन सिस्टम मिल जाता है जो कि अपाचे में सिर्फ सिंगल स्पार्क प्लग के साथ में आता है, जो इस, इसकी वजह से देखा जाए तो पावर में थोड़ी सी ज़्यादा थी, लेकिन अब अपाचे आगे निकल गई है। किक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि अपाचे में बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है। पैरीमीटर फ्रेम मिल जाती है जो कि अपनी स्टिफनेस और रिजिडिटी की वजह से जानी जाती है, जिससे आपको काफ़ी अच्छी मतलब बेटर हैंडलिंग मिल जाती है। बैलेंसिंग भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड करता है, जिससे आप जब मोटरसाइकिल चलाते हो तो आपको काफ़ी मतलब एक कॉन्फिडेंस महसूस होता है मोटरसाइकिल को चलाने के टाइम में। तो ये थे वो फीचर जो कि आपको ns 160 में मिलता है, लेकिन apache 160 4v में नहीं मिलता। अब बात करते हैं apache 160 4v में आपको क्या मिल जाता है जो कि ns 160 में बिल्कुल भी नहीं मिलता है। यहाँ पर देखा जाए तो हेडलैम्प आपको एलईडी सेटअप में मिल जाता है, एलईडी डीआरएल के साथ में, जो कि देखा जाए तो बहुत ही पहले अपडेट हो चुका है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है इस मोटरसाइकिल में, जो कि हाल ही फिलहाल में जो स्पेशल एडिशन आई है इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। गियर पोजीशन इंडिकेटर भी इसमें आपको मिल जाता है। राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, जो कि इस सेगमेंट की ये पहली मोटरसाइकिल होने वाली है जिसमें आपको राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, जिसमें अर्बन, रेन और स्पोर्ट मोड आ जाता है। हेडलैम्प यहाँ पर देखा जाए तो आप चाहो तो इसको ऑन ऑफ कर सकते हो, जो कि देखा जाए तो आपको इसके लिए अलग से आपको डेडिकेटेड बटन मिल जाता है। जैसे कि होता ही है कि अगर आप गाड़ी स्टार्ट करते हो, पहले वाली जो मॉडल आती थी उसमें जैसे ही आप गाड़ी स्टार्ट किए तो हेडलैम्प ऑन हो जाता था, ए एच ओ दिया जाता था, तो दिन रात मतलब वो जलते रहता था जब आप गाड़ी चलाते थे। तो लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो टीवीएस वालों ने यहाँ पर हेडलैम्प ऑन ऑफ करने के लिए डेडिकेटेड बटन दे दिया है, जिससे बैटरी की भी लाइफ बढ़ जाती है और जो हेडलैम्प की रिफ्लेक्टर है उसकी भी लाइफ बढ़ जाती है। यहाँ पर देखा जाए तो इसमें आपको adjustable brake and clutch lever मिल जाता है, जो कि आपको 3 स्टेप एडजस्टमेंट के साथ में नज़र आने वाला है। सिंगल यूनी बॉडी सीट मिल जाती है डुअल टोन कलर के साथ में। कन्वेंशनल टाइप के इसमें हैंडल बार मिल जाते हैं, जो कि देखा जाए तो क्लिप ऑन वाले थोड़े से क्या होते हैं, हाथ वगैरह में दर्द होता है, लेकिन कन्वेंशनल टाइप के में मतलब कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये थे वो फीचर जो आपको apache 160 4v में मिलते हैं, लेकिन ns में नहीं मिलते। तो फीचर वगैरह के मामले में भी यहाँ पर देखा जाए तो apache 160 4v काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाती है ns 160 से।
यहाँ पर देखा जाए एक चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग लगती है बजाज वालों की, मतलब यहाँ पर देखा जाए तो ये सिर्फ ना मतलब ऐसा हो गया कि आज के डेट में इनके जो मतलब बाइक जो डिज़ाइनर है ना, जो कलर वगैरह जो करते हैं ना पेंटर पेंटर बाबू लोग, उन लोग को सीधा बाइक दे दिया इन लोगों ने, भैया बस तुम पेंट कर करके गाड़ी को मतलब निकालते जाओ और कुछ भी मत करो, अपडेट मत करो, पेंट कर करके निकालो और प्राइस को बढ़ा दो, सीधी सीधी इस बात है। फीचर वगैरह कुछ ऐड नहीं करना है। तो ये चीज़ थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगता है। बहुत सारे लोगों ने मतलब इस चीज़ के बारे में कहा कि मतलब बजाज वालों को अब थोड़ा सा फीचर वगैरह पर ध्यान देना चाहिए। फीचर नहीं डालो तो कम से कम एटलीस्ट बाइक का लुक एंड डिज़ाइन तो चेंज करो यार, पेंट वगैरह बदल कर कितना दिन तक चलोगे। तो ऐसे में क्या होता है कि मार्केट में बहुत सारे मतलब ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, तो इस वजह से जो ब्रांड वैल्यू है ना, मतलब जो पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू गिर जाती है, जो कि हाल फिलहाल में अभी देखा जाए तो ns 160 के साथ में ये चीज़ हो रही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर, तो नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाता है डायमेंशन। यहाँ पर देखा जाए इसका जो कर्वेट है मतलब ns 160 का, ये चार के जी ज़्यादा है apache 160 4v से। लेंथ के मामले में यहाँ पर देखा जाए तो apache 160 4v 18 mm ज़्यादा है ns 160 से। विड्थ के मामले में यहाँ पर देखा जाए तो ns 160 13 mm ज़्यादा है apache 160 4v से। हाइट के मामले में भी देखा जाए तो 10 mm ज़्यादा है apache 160 4v से। व्हील बेस भी यहाँ पर देखा जाए तो ns 160 में आपको 15 mm ज़्यादा देखने को मिल जाता है, वो भी apache 160 4v से। ग्राउंड क्लियरेंस में यहाँ पर देखा जाए तो apache 160 का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 3 mm ज़्यादा है, यानी 3 mm ज़्यादा देखने को मिल जाता है ns 160 से। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो दोनों ही मोटरसाइकिल में फ्यूल टैंक कैपेसिटी सेम है, 12-12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। सीट हाइट यहाँ पर देखा जाए तो मतलब ns 160 का जो सीट हाइट है ये 5 mm ज़्यादा होने वाला है apache 160 4v से। तो डायमेंशंस में भी अगर आप देखोगे तो ns 160 थोड़ी सी ज़्यादा, मतलब आपको हर जगह थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। व्हील बेस स्पेशली देखा जाए, किसी भी मोटरसाइकिल का देखा जाता है तो व्हील बेस यहाँ पर देखा जाए तो 15 mm ज़्यादा है apache 160 4v से, जिससे देखा जाए तो काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी प्रोवाइड हो जाती है आपको ns 160 में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन के बारे में कि कौन सी मोटरसाइकिल आपको लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। ns 160 देखा जाए तो काफ़ी अच्छा पैकेज बन जाती अगर बजाज वाले इसको कलर के साथ में इसके छेड़खानी नहीं करते, कुछ अच्छा अपडेट वगैरह देते तो काफ़ी अच्छा पैकेज बन जाती। लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो ये कलर के साथ खिलवाड़ करने वाली बजाज की अब थोड़ी सी आदत सी हो चुकी है। तो इसको अगर ये मिनिमाइज़ करते हैं यानी कम कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा है, थोड़ा सा ध्यान दें अपने प्रोडक्ट पर तो काफ़ी अच्छा पैकेज बन जाएगी ns 160। ओवरऑल देखा जाए तो अभी के डेट में अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर लोगों को फीचर वाली बाइक काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है, तड़कती भड़कती चीज़ें। लेकिन अगर आप एक मोटरसाइकिल चाहते हो जो कि देखा जाए तो हूबहू ns 200 जैसे लुक के साथ में आती है, because ns 200 का फ़ैन बेस बहुत ही अलग है, तो आप ns 160 भी ले सकते हो, जो कि देखा जाए तो आपको थोड़ा सा एग्रेसिव लुक के साथ में आ जाता है, मतलब शार्प कटिंग डिज़ाइन वगैरह सारी चीज़ें इसके साथ में आ जाती है। सेफ्टी पॉइंट वगैरह में भी अगर आप देखोगे तो आरएलपी वगैरह एक्स्ट्रा मिल जाता है, जो कि अपाचे वगैरह में नहीं मिलता है। और देखा जाए तो मतलब ये थोड़ा सा कम्यूटर वाली फील नहीं देता, लेकिन यहाँ पर apache 160 4V थोड़ा सा मतलब डिज़ाइन के मामले में बेसिक सा हो जाता है। तो अगर आप चाहते हो कि आप मतलब एक एग्रेसिव लुकिंग डिज़ाइन बाइक लेना चाहते हो तो ns 160 काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाता है। अगर आप फीचर्स को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हो, प्राथमिकता देते हो, तो apache 160 4v काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाता है। ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अच्छा पैकेज भी है, because feature वगैरह काफ़ी अच्छे भर भर के इसमें आपको मिल जाते हैं। बाकी इन दोनों ही मोटरसाइकिल्स में से आपको कौन सी मोटरसाइकिल पसंद आई आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इन दोनों ही मोटरसाइकिल को लेकर आपकी अगर कोई अदर ओपिनियन या फिर राय है तो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप हमें instagram, Facebook पे भी फॉलो कर सकते हो, आईडीज़ यहाँ पे फ्लैश हो रही है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। सो गाइज मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए be attentive, be smart, always wear helmet, ride safe, जय हिंद, बाय बाय दोस्तों।